आज हम लोग बात करने वाले हैं WordPress AI plugins के बारे में। अगर आप लोग WordPress यूज़ करते हो, चैट जीपीटी यूज़ करना चाहते हो, उसके अंदर अपनी प्रोडक्टिविटी को थोड़ा इंक्रीज करना चाहते हो, तो ये वाला वीडियो आप लोगों के लिए है। हाय गाइस, मेरा नाम है KRIPESH Adwani। यहाँ पर मैं ब्लॉगिंग, WordPress, AI के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ special hand picked AI plugins के बारे में जिनको मैंने खुद ने यूज़ किया है। यहाँ पर आज मैं आपको पूरा डेमो देके स्क्रीन पे बताऊंगा कब आपको कौन सा यूज़ करना है, कितना पे करना पड़ेगा, किस टूल के लिए कौन कौन से फ्री हैं, सब कुछ बताऊंगा आज के इस वीडियो में। बिना किसी डिले के चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। ये रही मेरी website K P test host two dot I C U. इसी पर मैंने सारे ए आई के plugins यहाँ पे सेटअप करके रखे जो भी आज मुझे आपको बताने हैं। ये फिलहाल अभी होस्टेड है Hostinger के ऊपर, जो कि आज के वीडियो स्पॉन्सर भी है। इसके बारे में मैं आपको और आगे बताऊंगा। शुरुआत करते हैं हमारे सबसे पहले plugin से, जिसका नाम है AI Power, and this is one of the most powerful plugin for WordPress. थोड़ा बहुत कॉम्प्लेक्स भी है, लेकिन इससे आप लोग ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कर सकते हो। ये एक plugin ऐसा है जो पूरी चैट जीपीटी की पावर आपको WordPress के अंदर ला के दे सकता है। एंड इसको यूज़ कैसे करना है, सबसे पहले इसको इंस्टॉल कर लेना है। Once you install this plugin, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। And you have to set up your API की। तो उसके लिए यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग्स पे, then you will need to go to AI engine, then यहाँ पर आपको अपनी जो एपीआई की है वो पेस्ट कर देनी है। एपीआई की कहाँ से मिलेगी, उसके लिए आपको जाना है चैट जीपीटी के ऊपर, प्लेटफॉर्म डॉट ओपन ए आई पे जाओगे आप, यहाँ पे जाओगे, you can click here personal and then view API keys. ये आपको यहाँ पर एपीआई की न्यू आप लोग जनरेट कर सकते हो। नए यूजर्स को यहाँ पे डॉलर फाइव तक का क्रेडिट मिल जाएगा, उसके बाद ये चार्जेबल होती है। इसकी प्राइस वैसे कम है compare to chat GPT plus, but ये फ्री नहीं है। डॉलर फाइव लिमिट एग्जॉस्ट होने के बाद आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा। सो plugin फ्री है, लेकिन चैट जीपीटी की एपीआई की आपके पास होनी चाहिए। एक बार ये एपीआई की आ गई, यहाँ पर आप लोग पेस्ट कर सकते हो। यहाँ से ओपन एपीआई सेलेक्ट कर लेंगे हम लोग, एंड देन मॉडल में GPT three point five turbo is good enough. Four का एक्सेस मिल गया है तो यू कैन यूज फोर, लेकिन उसके चार्जेस भी ज़्यादा कटते हैं। For most beginners I will recommend GPT three point five and then save. इसके बाद जो उसमें हम लोग कर सकते हैं, यहाँ पर आपको मेन चीज़ें मैं बता देता हूँ, नहीं तो इस plugin के ऊपर ही मेरा पूरा वीडियो निकल जाएगा क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। तो जो मेन चीज़ें हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले कंटेंट राइटर, यहाँ पर हम लोग जाएंगे तो ये आपके लिए पूरा आर्टिकल लिख सकता है। For example we will go to custom mode and then यहाँ पर मैं टॉपिक डाल देता हूँ अपना, types of coffee beans and then suggest titles. तो ये मुझे इसके हिसाब से यहाँ पे टाइटल सजेस्ट कर देगा। लेट्स वेट, इसने सब सजेस्ट कर दिया है, from arabica to robusta, use this. उसके बाद जनरेट सेक्शन, कितने सेक्शन चाहिए I can select from here, और इसने मुझे यहाँ पे सेक्शन दे दिए हैं। एंड देन इस सेक्शन के हिसाब से मैं जनरेट कंटेंट पे भी क्लिक कर सकता हूँ और I can edit this section as well. और कौन कौन से प्रॉम्प्ट यहाँ पे यूज़ किए गए हैं वो भी आपको यहाँ पे राइट हैंड कॉलम पे मिल जाएंगे, and you can edit this prompts as well. तो कुछ सेकंड्स के बाद ये यहाँ पर कंटेंट आ गया है पूरा, इसने मुझे लिख के दे दिया है क्या रहेगा बेसिक, कौन कौन से बीन्स रहेंगे, क्या पूरा इसने एक रफ आर्टिकल यहाँ पर इसने मुझे लिख के दे दिया है। एंड यहाँ पर इसमें जो डिफ़ॉल्ट मॉडल है वो टर्बो है 3.5 है, मैं चाहूँ तो जीपीटी फोर का भी यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। तो एक ये तरीका है इसको यूज़ करने का। दूसरा, you can use it directly in your post. For example I go to this post, I click edit, and ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगा है कंपेयर कि मैं इससे पूरी पोस्ट लिखूँ। तो यहाँ पे जैसे ये मेरा कंटेंट लिखा हुआ है तो I can just select the heading, जैसे टाइप्स ऑफ ए आई बीन्स है, कॉफ़ी बीन्स है, मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करता हूँ and then this, this is my AI power, मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड देन मैं चाहूँ तो इसको एक्सपैंड कर सकता हूँ, रीराइट कर सकता हूँ, बहुत आइडियाज़ बना सकता हूँ इसको लेकर के, मेक अ बुलेट लिस्ट। तो मैं यहाँ पे पैराफ्रेज सब कुछ कर सकता हूँ मैं उसको उस कंटेंट के बेसिस पर। तो जैसे अगर मैं ये तीन सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड देन इसके बाद ये क्लिक करता हूँ and then I click generate correct grammar या generate a question for this, तो वो मुझे इसके लिए यहाँ पे क्वेश्चन भी जनरेट करके दे देगा। तो जो आपका ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कंटेंट है अगर आपको उसको इंप्रूव करना है तो ये वाले जो फीचर्स हैं, question, passive voice, active voice, generate a quote, तो थोड़ा और इंटरेस्टिंग बना के दे देगा। तो जैसे तीन मैंने सेलेक्ट किए थे, मैंने कहा कि इसके बेसिस पर एक क्वेश्चन दो, तो उसने दे दिया what are the key differences between this and this and this. Additionally how to specify, तो if you want to have that curiosity, पहले क्वेश्चन पूछना यूजर से तो आप उसके लिए यूज़ कर सकते हो, कंक्लूजन के लिए यूज़ कर सकते हो, उसके, उससे पॉइंट्स मांग सकते हो। I can click this, I can click generate ideas about this. तो बहुत सारी चीज़ें you can do with this plugin. बस आपको यहाँ पे चैट जीपीटी की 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 रिक्वायरमेंट रहेगी। अगला जो plugin है वो आपको पूरा एआई आर्टिकल लिख के दे देगा। इसके लिए आपको चैट जीपीटी की जो एपीआई की होती है उसकी भी रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, लेकिन यहाँ पर आपको जो होस्टिंग है वो Hostinger से लेनी पड़ेगी। तो अगर आप लोग Hostinger से यहाँ पर होस्टिंग लेते हो and if you get their business या क्लाउड स्टार्टअप वाला प्लान, तो इसमें आपको यहाँ पर WordPress AI टूल मिलेगा। इसको यूज़ करने के लिए आपको चले जाना है अपने डैशबोर्ड के ऊपर, देन यहाँ पे Hostinger AI assistant, then here you can use it to create the article. For example post casual रखना है, शॉर्ट कंटेंट बनाना है कि लॉन्ग बनाना है, you can select it from here. और यहाँ पर मैं अगेन डाल दे रहा हूँ types of coffee beans, generate content. तो यहाँ पर इसने मुझसे कोई भी एपीआई की नहीं ली है, बहुत ही सिंपल है। आ, पोस्ट पेज यहाँ पर जो भी आपको चाहिए, लॉन्ग फॉर्म शॉर्ट फॉर्म आप लोग कंटेंट यहाँ से जनरेट कर सकते हो। सिर्फ यहाँ पर आपको अपना जो होस्टिंग है वो Hostinger से खरीदना पड़ेगा and then you will get this tool, this plugin for free. ये आ गया यहाँ पर मेरा पूरा आर्टिकल लिखा हुआ, इमेज भी इन्होंने डाल दी है। ये आ गया fascinating world of coffee beans, classic arabica, robusta and exotic. तो इन्होंने यहाँ पर अराउंड मुझे 400 वर्ड्स का एक सिंपल सा आर्टिकल जनरेट करके दे दिया है। अपार्ट फ्रॉम दिस, Hostinger आज के इस वीडियो के स्पॉन्सर भी है, तो if you go and buy through my link तो आपको यहाँ पे फ्री में दो कोर्सेज मैं दूंगा। Let's check that out. एक ये है लाइटनिंग ब्लॉग्स वाला कोर्स, एक ये है Hostinger ट्रेनिंग प्रोग्राम। ये दोनों आपको कोर्सेज यहाँ पर फ्री में मिल जाएंगे, absolutely free if you go and buy through my link. क्या करना है आपको, नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा आपको, go dot kripesh Advani dot com slash Hostinger, वहाँ पे जाना है, परचेस करना है कोई भी प्लान को मिनिमम वन ईयर के लिए। मेरा कूपन कोड एंटर कर देना है KRIPESH, एंड देन परचेस करके रिसीट आपको मिलेगी, रिसीट आपको मुझे मेल करनी है एंड उस पर सब्जेक्ट लाइन डालना है Hostinger training program plus free course. तो ये जो दोनों चीज़ें हैं ये आपको फ्री में मिल जाएगी वंस आई वेरीफाई दैट। अगला plugin है हमारे पास ऑल्ट टेक्स्ट डॉट ए आई। ये आपकी इमेजेस जो भी रहेगी उसका ऑल टेक्स्ट ऑटोमेटिकली जनरेट करके दे देगा।
जैसे कि मैं यहाँ पे जाता हूँ, ये रही मेरी website, I will go to media library, then ये वाली मैं इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ये जो ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट है आपका, ऑल टेक्स्ट है जो कि एसईओ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इसको मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ update alt text, and then ये ऑटोमेटिकली ऑल टेक्स्ट मुझे जनरेट करके दे देगा, a man sitting in a chair reading in a book. तो ये इसने मुझे ऑटोमेटिकली जनरेट करके दे दिया। इसी तरीके से जो भी आप लोग इमेजेस अपलोड करोगे ये उसका ऑटोमेटिकली ऑल टेक्स्ट वहाँ पर सेट कर देगा। तो इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको फ्री में 25 क्रेडिट्स मिल जाते हैं, एंड देन इसके ऊपर अगर आपको चाहिए 25 इमेजेस के ऊपर चाहिए तो you need to pay dollar five per month for hundred credits per month, या इनका ईयरली प्लान भी ले सकते हो। ऑल टेक्स्ट के लिए मुझे ये बेस्ट plugin मिला है अभी तक। नेक्स्ट plugin है हमारे पास 10 वेब का AI राइटिंग असिस्टेंट। ये आपको WordPress पे आप लोग इसको इंस्टॉल कर सकते हो। बेसिकली ये इस तरीके से वर्क करता है। यहाँ पर you can select your title and then यहाँ से you can select कि उसका क्या जनरेट करना है, you want to generate outline, paragraph, तो वो यू कैन जनरेट. इसमें आपको कोई एपीआई की नहीं देनी है। सिर्फ यहाँ पर आपको 10 वेब AI के ऊपर फ्री में अकाउंट बनाना है एंड यहाँ पर आपको 2000 क्रेडिट्स फॉर फ्री मिल जाएंगे। मेरे पास यहाँ पे 10,000 क्रेडिट्स इसलिए बता रहा है क्योंकि मेरे पास पेड प्लान है इसका। 10 वेब का मैं डिटेल रिव्यू ले आऊँगा, इनका ai website builder भी काफ़ी अच्छा है तो उसके लिए मैं डिटेल रिव्यू ले आऊँगा, थोड़ा सब्र रखो। बट अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पर आपको फ्री में क्रेडिट्स भी मिल जाएंगे WordPress के लिए। कैसे यूज़ करना है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है नीचे, and then I have screenshots also कि यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो, एंड देन आउटलाइन और paragraph, introduction, paragraph, conclusion, paragraph, rephrase, ये सारे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं यहाँ पर। अभी फ़िलहाल ये मेरे इस पर काम नहीं कर रहा है क्योंकि जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इसमें नीचे ऑप्शंस आने चाहिए जो मेरे पास नहीं आ रहे हैं फॉर सम रीज़न। हो सकता है कोई plugin कॉन्फ्लिक्ट कर रहा हो, लेकिन अभी मेरे पास वो ऑप्शंस नहीं आ रहे हैं। अगला plugin है हमारे पास Get Genie. ये भी आपको फ्री में 1500 वर्ड्स दे देगा। टेन वेब आपको 2000 वर्ड्स दे रहा था, Get Genie आपको 1500 वर्ड्स दे देगा per month for free. Again यहाँ पर भी आप लोग इसको मेटा डिस्क्रिप्शन और बहुत सारी और भी चीज़ें जिसके लिए यहाँ पे यूज़ किया जा सकता है, you can just click it and then meta description, blog post title, coffee types of coffee beans, focus word, coffee beans, English, max results 2। तो इस तरीके से आपको इसके अंदर ही एक ai writer मिल जाएगा आपके WordPress के अंदर ही। अपार्ट फ्रॉम दैट आप लोग इसको चाहो तो यूज़ भी कर सकते हो अपनी पोस्ट के अंदर। For example I can click this types of coffee beans and यहाँ पर मेरे पास Get Genie का ऑप्शन आ गया है। Get Genie में मैं क्लिक करूँगा, एक्सपैंड आउटलाइन, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो वो यहाँ पर इसकी मुझे आउटलाइन बना के दे देगा। Here I click right here, तो मुझे पहले यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा, देन यहाँ पर आएगा वो, एंड देन ये इसने मुझे यहाँ पर इसकी आउटलाइन दे दी है कुछ इस तरीके से, पूरा पैरा, पूरा आर्टिकल ये दे दिया है इसने आउटलाइन के नाम पर। एनीवेज इसको इस तरीके से यूज़ किया जा सकता है जस्ट लाइक AI power. आप लोग इसको भी यहाँ पर इस तरीके से यूज़ कर सकते हो टू रीराइट। और बाकी सारे अगर आपको टूल्स चाहिए तो you can just go here and ये सब आपको मिल जाएंगे 1500 words per month for free.
आ, बस इसमें आपको एक ही काम करना है, ये गेट जीनी पे सबसे पहले जाना है, वहाँ पे फ्री अकाउंट बनाना है एंड देन वहाँ से आपको लाइसेंस की मिलेगी। उस लाइसेंस की को ला करके you can just paste it here, यहाँ पर आपको पेस्ट करना पड़ेगा। नेक्स्ट ai plugin है हमारे पास अनकैनी ऑटोमेटर। अगर आपने जेपियर का नाम सुना होगा, ये उसी की तरह है बट सिर्फ WordPress के लिए। जेपियर क्या करता है कि दो अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स को कनेक्ट कर देता है। फॉर एग्जांपल कि मैंने गूगल ड्राइव पे इमेज करी, वो इमेज मुझे एक्सेल में भी डालनी है अपनी, उसका यूआरएल मुझे एक्सेल पे डालना है, तो मैं गूगल ड्राइव से जेपियर पे एक ऑटोमेशन लगा दूंगा कि जैसे ही मेरी गूगल ड्राइव पे इमेज अपलोड हो वो ऑटोमेटिकली मेरे शीट पर भी उसका यूआरएल वहाँ पे पेस्ट हो जाए। इसी तरीके से you can just have lot of automations for you. ये ऑटोमेशंस अब यहाँ पर WordPress के लिए भी आ चुके हैं through Uncanny Automator specifically made for WordPress. यहाँ पर आपको क्या करना है, ऐड न्यू पे जाना है। अब यहाँ से एक ऑटोमेशन का टाइटल हम लोग दे देंगे डेमो, फिर ट्रिगर। ट्रिगर क्या रहेगा, जैसे ही WordPress पर कोई भी यहाँ पर पोस्ट पब्लिश हो और पोस्ट इज पब्लिश्ड, ठीक है, तो ये ट्रिगर हो गया। जैसे ही WordPress में यहाँ पे कोई भी पोस्ट पब्लिश होगी, I can add an action, मैं उसको ईमेल कर सकता हूँ, मैं उसको पैबली पे भेज सकता हूँ एंड देन पैबली या जेपियर से I can do different automation, या जो भी प्लगइन्स वगैरह मैंने डाले हैं उस पर भी मैं उसको भेज सकता हूँ। या सीधे मैंने कहा कि यार वो एयर टेबल पे चले जाए, तो यहाँ पर मैंने एयर टेबल सेलेक्ट कर दिया, तो जैसे ही वो पोस्ट यहाँ पे पब्लिश होगी वो एयर टेबल पे जाके सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको 250 ऐप क्रेडिट्स मिल जाते हैं, मतलब 250 बार यहाँ पर आपका ट्रिगर वर्क कर सकता है फॉर फ्री। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट ai plugins. अगर आपको यहाँ पे और जानना है तो इसका एक डिटेल्ड आर्टिकल है जो मैंने अपने ब्लॉग पे डाल के रखा है। यहाँ पे ये रेगुलरली अपडेट होता रहता है with all the latest AI plugins. यहाँ पर कुछ और भी एक्स्ट्रा प्लगइन्स भी आपको मिल जाएंगे जो मैंने इस वीडियो में डिस्कस नहीं करे हैं। एक मैं आपको बोनस यहाँ पे plugin बता देता हूँ, वो है लिंक विस्पर। लिंक विस्पर क्या करता है, वो आपके इंटरनल लिंक्स को सेटअप करने में हेल्प करता है। वो ऑटोमेटिकली आपकी पोस्ट को यहाँ पे एनालाइज करता है, आपने जो भी पोस्ट डाल के रखी है उसके हिसाब से वो आपको इंटरनल लिंक्स यहाँ पे सजेस्ट करता है। It is one of the best internal linking suggestion tool in my opinion. And then इस तरह के वो आपको रिकमेंडेशन दे देता है कि कौन से यहाँ पे आउटबाउंड लिंक्स लग सकते हैं, कौन सी पोस्ट से यहाँ पे लिंक आप लोग लगा सकते हो, तो वो सब यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो it is really good for internal linking in my opinion, but लेकिन इसका फ्री वर्जन नहीं है, you will have to pay for it. One site licence dollar seventy seven का लगेगा। And if you can go through my link तो यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा डॉलर फिफ्टीन या डॉलर ट्वेंटी का। डिस्काउंटेड लिंक्स आपको सारे नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएंगे। एंड ये थे हमारे मेन प्लगइन्स। मुझे जो सबसे अच्छा लगा है वो है AI engine. Do let me know कि आपको सबसे अच्छा कौन सा लगा है और किस तरीके से आप लोग इसको यूज़ करोगे। ऑल्सो जो Alt Text AI है वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। I am going to use that regularly. So that's it for this one. Thank you so much for watching this video. अच्छा लगा तो थम्स अप देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना for more information, and I will see you guys in the next one. Goodbye.